Hello friends, welcome to PCS champions. Friends, यह करंट अफेयर्स का मास्टर वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों का डिस्कशन करने वाले हैं, यानी कि जनवरी 2023 से जून 2023 तक की सभी प्रमुख घटनाएं से संबंधित 500 इंपॉर्टेंट प्रश्न है जिसे हम लोग कवर करने वाले हैं। और इस 500 प्रश्न को दो वीडियो में कवर करेंगे, यानी कि ढाई ढाई सौ करके दो वीडियो में कवर करेंगे। और यह करंट अफेयर्स का अर्धवार्षिकी 2023 से संबंधित प्रश्न है जो आपके 2023 में होने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए रामबाण है। और हाल ही में bpsc शिक्षक नियुक्ति परीक्षा और sixty ninth BPSC PT prelims के लिए यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। शिक्षक बहाली में इससे 5 से 10 प्रश्न गारंटी के साथ पूछे जाएंगे, क्योंकि यह पिछले 6 महीना के सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का संग्रह है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, इसे लास्ट तक जरूर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, केंद्र सरकार द्वारा केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण संस्थान की आधारशिला कहाँ रखी गई? तो केंद्र सरकार द्वारा केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण संस्थान की आधारशिला कर्नाटक में रखी गई। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक। नेक्स्ट प्रश्न है, दूसरी सबसे लंबी केबल वाले 8 लेन जुआरी ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो जुआरी ब्रिज का इसका उद्घाटन गोवा में किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा गोवा। और यह जुआरी ब्रिज दूसरी सबसे लंबी केबल वाले 8 लेन वाले ब्रिज है, इसे ध्यान में रखिएगा, जो गोवा में है। नेक्स्ट प्रश्न है, ई स्पोर्ट्स को मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट के हिस्से के रूप में किस देश द्वारा मान्यता प्रदान की गई है? तो ई स्पोर्ट्स को मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट के हिस्से के रूप में भारत द्वारा मान्यता प्रदान की गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में पहली बार किस राज्य द्वारा द नीलगिरी ताहर परियोजना शुरू की गई है? तो भारत में पहली बार तमिलनाडु द्वारा द नीलगिरी ताहर परियोजना शुरू की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। नेक्स्ट प्रश्न है, नागपुर विश्वविद्यालय महाराष्ट्र में आयोजित 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की थीम क्या है? तो नागपुर विश्वविद्यालय महाराष्ट्र में आयोजित 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की थीम महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। नेक्स्ट प्रश्न है, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा 1 जनवरी 2023 को कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? तो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ द्वारा 1 जनवरी 2023 को पैंसठवां स्थापना दिवस मनाया गया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा पैंसठवां। बात करें डीआरडीओ की, तो इसका स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ बावन ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत को एशियाई प्रशांत डाक संघ का नेतृत्व प्राप्त हुआ है, इस संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो भारत को एशियाई प्रशांत डाक संघ का नेतृत्व प्राप्त हुआ है, इस संगठन का मुख्यालय थाईलैंड में स्थित है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा थाईलैंड। नेक्स्ट प्रश्न है, यूरोपियन संघ की मुद्रा यूरो को किस देश ने अपनाया है? तो यूरोपीय संघ की मुद्रा को यूरो को अपनाने वाला देश क्रोएशिया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रोएशिया। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में पहली बार किस महिला अधिकारी को तैनात किया गया है? तो विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में पहली बार शिवा चौहान को तैनात किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा शिवा चौहान। नेक्स्ट प्रश्न है, अठारहवीं राष्ट्रीय स्काउट और गाइड जम्बूरी का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो अठारहवीं राष्ट्रीय स्काउट और गाइड जम्बूरी का उद्घाटन राजस्थान में किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट प्रश्न है, जग मिशन जिसे दूसरी बार UN habitat world habitat award मिला, इस मिशन का संबंध किस राज्य से है? तो जग मिशन का संबंध उड़ीसा राज्य से। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। और जग मिशन को UN habitat world habitat award मिला है। नेक्स्ट प्रश्न है, मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट गोवा का नामकरण किसके नाम पर किया गया है? तो मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नया नाम डॉक्टर मनोहर पर्रिकर के नाम पर किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा डॉक्टर मनोहर पर्रिकर। और डॉक्टर मनोहर पर्रिकर ये गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, F S S A I द्वारा उत्तर प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन को फाइव स्टार रेटिंग प्रमाणन के साथ ईट राइट स्टेशन से सम्मानित किया गया है? तो एफ एस एस आई द्वारा उत्तर प्रदेश के वाराणसी कैंट रेलवे स्टेशन को फाइव स्टार रेटिंग प्रमाणन के साथ ईट राइट स्टेशन से सम्मानित किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा Varanasi cantt railway station. Next प्रश्न है, सूडान में सबसे बड़े महिला शांति रक्षकों के दस्ते को तैनात करने की घोषणा किस द्वारा, किस देश द्वारा की गई है? तो सूडान में सबसे बड़े महिला शांति रक्षकों के दस्तों को तैनात करने की घोषणा भारत द्वारा की गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्लैक राइनो के संरक्षण के लिए वन्य जीव संरक्षण बॉन्ड किसके द्वारा जारी किया गया है? तो ब्लैक राइनो यानी कि काला गेंडा के संरक्षण के लिए वन जीव संरक्षण बॉन्ड विश्व बैंक ने जारी किया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा विश्व बैंक। नेक्स्ट प्रश्न है, तार के पत्ते का विश्व का पहला पांडुलिपि संग्रहालय कहाँ शुरू हुआ है? तो तार के पत्ते का विश्व का पहला पांडुलिपि संग्रहालय केरल में शुरू हुआ। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा केरल। नेक्स्ट प्रश्न है, असम सरकार द्वारा किसे वर्ष 2022-23 के लिए राज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव प्रदान किया गया है?
तो असम सरकार द्वारा वर्ष 2022-23 के लिए राज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव डॉक्टर तपन सैकिया को प्रदान किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर तपन सैकिया। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो कहाँ बनाई जा रही है? तो भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो पश्चिम बंगाल में बनाई जा रही है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल, और यह हुगली नदी के नीचे बनाई जा रही है, इसे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निक्केई एशिया की रिपोर्ट के अनुसार विश्व का तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बना। तो निक्केई एशिया की रिपोर्ट के अनुसार विश्व का तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार भारत बना है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश के इंदौर में प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के कौन से संस्करण का आगाज हुआ? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के सत्रहवें संस्करण का आगाज हुआ। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्रहवें। नेक्स्ट प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका की पहली महिला सिख न्यायाधीश कौन बनी है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका की पहली महिला सिख न्यायाधीश मनप्रीत मोनिका सिंह बनी है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा मनप्रीत मोनिका सिंह। नेक्स्ट प्रश्न है, हार्वर्ड लॉ स्कूल सेंटर द्वारा वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो हार्वर्ड लॉ स्कूल सेंटर द्वारा वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार डॉक्टर डी वाई चंद्रचूड़ को सम्मानित किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर डी वाई चंद्रचूड़, और ये वर्तमान में भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश है, इन्हें ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तराखंड के किस शहर को आपदा संभावित क्षेत्र घोषित किया गया है? तो उत्तराखंड के जोशीमठ शहर को आपदा संभावित क्षेत्र घोषित किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा जोशीमठ। नेक्स्ट प्रश्न है, संन्यास की घोषणा करने वाली भारत की स्टार महिला खिलाड़ी सानिया मिर्जा का संबंध किस खेल से है? तो सानिया मिर्जा की सानिया मिर्जा का संबंध टेनिस खेल से है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा टेनिस। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिटिश जूनियर ओपन टूर्नामेंट 2023 में लड़कियों के किस आयु वर्ग में भारत की अनाहत सिंह ने स्क्वैश का खिताब जीता है? तो ब्रिटिश जूनियर ओपन में 2023 में लड़कियों के अंडर 15 वाई वर्ग में भारत की अनाहत सिंह ने स्क्वैश का खिताब जीता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा अंडर 15। नेक्स्ट प्रश्न है, गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2023 में बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का पुरस्कार प्राप्त नाटू नाटू गीत किस फिल्म से संबंधित है? तो गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2023 में बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का पुरस्कार प्राप्त नाटू नाटू या आर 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 फिल्म से संबंधित है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा आर आर आर. और नाटू नाटू गीत का गीतकार एम कीरवानी है, इसे ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया द्वारा किस भारतीय भाषा को पब्लिक स्कूलों के पाठ्यक्रम में शामिल करने की घोषणा की गई है? तो ऑस्ट्रेलिया द्वारा भारत के पंजाबी भाषा को पब्लिक स्कूलों के पाठ्यक्रम में शामिल करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाबी। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व के पहली बार मधुमक्खियों के लिए टीका के उपयोग को मंजूरी किस देश द्वारा दी गई है? तो विश्व में पहली बार मधुमक्खियों के लिए टीका के उपयोग को मंजूरी अमेरिका द्वारा दी गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व के सबसे बड़े नदी क्रूज एम वी गंगा विलास के यात्रा कार्यक्रम के तहत वाराणसी से डिब्रूगढ़ तक कितनी दूरी तय की गई है? तो विश्व के सबसे बड़े नदी क्रूज एम वी गंगा विलास के यात्रा कार्यक्रम के तहत वाराणसी से डिब्रूगढ़ तक की बत्तीस सौ किलोमीटर की दूरी तय की गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बत्तीस सौ किलोमीटर। नेक्स्ट प्रश्न है, इकहत्तरवें मिस यूनिवर्स 2022 की विजेता आर बोनी गेब्रियल का संबंध किस देश से है? तो एक इकहत्तरवें मिस यूनिवर्स 2022 की विजेता आर बोनी गेब्रियल का संबंध अमेरिका से है। ऑप्शन सी बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा ऑनलाइन गेमिंग के पहले उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना कहाँ करने की घोषणा की गई है? तो केंद्र सरकार द्वारा ऑनलाइन गेमिंग के पहले उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना शिलोंग में करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा शिलोंग, और शिलोंग यह मेघालय की राजधानी है। नेक्स्ट प्रश्न है, हैदराबाद में अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में निर्मित छह पैगाह मकबरों के संरक्षण के लिए किस देश द्वारा दो लाख पचास हजार डॉलर देने की घोषणा की गई है? तो हैदराबाद में अठारहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी में निर्मित छह पैगाह मकबरों के संरक्षण के लिए दो लाख पचास हजार डॉलर देने की घोषणा अमेरिका द्वारा की गई है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अमेरिका। नेक्स्ट प्रश्न है, सीमा सड़क संगठन द्वारा किस देश के असाइनमेंट पर पहली महिला ऑफिसर कैप्टन सुरभि जखमोला को तैनात किया गया है? तो सीमा सड़क संगठन बी आर ओ द्वारा भूटान देश के असाइनमेंट पर पहली महिला ऑफिसर कैप्टन सुरभि जखमोला को तैनात किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भूटान। नेक्स्ट प्रश्न है, स्टार्टअप फर्म आईजी ड्रोन्स द्वारा किस नाम से भारत का पहला 5G सक्षम ड्रोन विकसित किया गया है? तो स्टार्टअप फर्म आईजी ड्रोन्स द्वारा स्काई वॉक नाम से भारत का पहला 5G सक्षम ड्रोन विकसित किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B sky walk. Next प्रश्न है, विश्व आर्थिक मंच की तिरपनवीं बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? तो विश्व आर्थिक मंच की तिरपनवीं बैठक का आयोजन दावोस में किया गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा दावोस। नेक्स्ट प्रश्न है, 16 से 18 फरवरी 2023 तक वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस में कौन से संस्करण का आयोजन मुंबई में किया जाएगा? तो 16 से 18 फरवरी 2023 तक वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस के चौदहवां संस्करण का आयोजन मुंबई में किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदहवा। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा 1 अप्रैल 2023 से पेट्रोल में कितना प्रतिशत इथेनॉल मिश्रण की योजना प्रारंभ की जा रही है? तो केंद्र सरकार द्वारा 1 अप्रैल 2023 से पेट्रोल में 20% इथेनॉल मिश्रण की योजना प्रारंभ की जा रही है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 20%। नेक्स्ट प्रश्न है, राइट टू साइट विजन के उद्देश्य से अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य है। तो राइट टू साइट विजन के उद्देश्य से अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य राजस्थान है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट प्रश्न है, हैदराबाद के आखिरी निजाम कौन है जिनका हाल ही में तुर्की में निधन हुआ है? तो हैदराबाद के आखिरी निजाम नवाब मीर बरकत अली खान है जिनका हाल ही में तुर्की में निधन हुआ है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा नवाब मीर बरकत अली खान। फ्रेंड्स, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा कहाँ इबोला वायरस के समाप्ति की घोषणा की गई है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा युगांडा में इबोला वायरस के समाप्ति की घोषणा की गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा युगांडा। नेक्स्ट प्रश्न है, जल्लीकट्टू 2023 जिसे मट्टू पोंगल भी कहते हैं कहाँ शुरू हुआ है? तो जल्लीकट्टू 2023 इसे मट्टू पोंगल भी कहा जाता है, यह तमिलनाडु में शुरू हुआ है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। और तमिलनाडु में पोंगल त्यौहार मनाया जाता है, इसे ध्यान में रखिएगा। और इसी पोंगल में जल्लीकट्टू का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, फिल्म आर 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 को किस श्रेणी में क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है? तो फिल्म आर आर को बेस्ट सॉन्ग के लिए और बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म के लिए, इन दोनों के लिए क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व आर्थिक मंच द्वारा किस भारतीय शहर में चौथी औद्योगिक क्रांति का अठारहवां वैश्विक केंद्र स्थापित करने का समझौता किया गया है? तो विश्व आर्थिक मंच द्वारा हैदराबाद में चौथी औद्योगिक क्रांति का अठारहवां वैश्विक केंद्र स्थापित करने का समझौता किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा हैदराबाद। नेक्स्ट प्रश्न है, सबसे कम उम्र में दोहरा शतक लगाने वाले विश्व के पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो सबसे कम उम्र में दोहरा शतक लगाने वाले विश्व के पहले क्रिकेटर शुभमन गिल बने हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा शुभमन गिल और ये भारत के खिलाड़ी है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, एफ पी बी श्रृंखला का अंतिम पोत आई सी जी एस कमला देवी को कहाँ कमीशन किया गया है? तो एफ पी बी श्रृंखला का अंतिम पोत आई सी जी एस कमला देवी को कोलकाता में कमीशन किया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कोलकाता। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ष 2023 में शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसके द्वारा की जा रही है?
तो वर्ष 2023 में शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता भारत में की जा रही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भारत। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रतिवर्ष तीन ट्रिलियन डॉलर अनलॉक करने की पहल the giving to amplify earth action किसके द्वारा शुरू की गई है? तो प्रतिवर्ष तीन ट्रिलियन डॉलर अनलॉक करने की पहल the giving to amplify earth action इसकी शुरुआत डब्ल्यू ई एफ द्वारा की गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा डब्ल्यू ई एफ। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय सेना द्वारा किस देश के साथ पहला संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन फर्स्ट राजस्थान में आयोजित किया गया है? तो भारतीय सेना द्वारा देश के साथ पहला संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन फर्स्ट का आयोजन मिस्र के द्वारा किया गया है और इसका आयोजन भारत में राजस्थान में किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मिस्र, या इसी को इजिप्ट भी कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, अमेरिकी नगर परिषद की सदस्य बनने वाली पहली अश्वेत समलैंगिक भारतीय मूल की महिला कौन है? तो अमेरिकी नगर परिषद की सदस्य बनने वाली पहली अश्वेत समलैंगिक भारतीय मूल की महिला जनानी रामचंद्रन है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा जनानी रामचंद्रन। नेक्स्ट प्रश्न है, चर्चा में रही India the Modi question documentary किसके द्वारा जारी की गई है? तो चर्चा में रही India the Modi question documentary BBC द्वारा जारी की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा बीबीसी। नेक्स्ट प्रश्न है, सत्रहवीं ए एस ई आर दो हज़ार बाईस रिपोर्ट का उद्देश्य है। सत्रहवीं ए एस ई आर दो हज़ार बाईस रिपोर्ट का उद्देश्य शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाना है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाना। नेक्स्ट प्रश्न है, यूनेस्को द्वारा अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2023 किस देश की बालिकाओं और महिलाओं को समर्पित करने की घोषणा की गई है? तो यूनेस्को द्वारा अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2023 अफगानिस्तान की बालिकाओं और महिलाओं को समर्पित करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा अफगानिस्तान। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय डाक विभाग द्वारा समुद्र मार्ग से पार्सल और डाक पहुंचाने की तरंग मेला सेवा कहाँ शुरू की गई है? तो भारतीय डाक विभाग द्वारा समुद्र मार्ग से पार्सल और डाक पहुंचाने की तरंग मेला सेवा की शुरुआत गुजरात में की गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा गुजरात। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय नौसेना में पांचवी कलवरी स्तर की किस पनडुब्बी को शामिल किया गया है? तो भारतीय नौसेना में पांचवी कलवरी स्तर की वागीर पनडुब्बी को शामिल किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा वागीर। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के पहले STEM innovation and learning centre का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो भारत के पहले STEM innovation and learning centre का उद्घाटन चेन्नई में किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा चेन्नई। नेक्स्ट प्रश्न है, संस्थागत श्रेणी के तहत किसे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 से पुरस्कृत किया गया है?
तो संस्थागत श्रेणी के तहत सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 से उड़ीसा राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण और लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम, इस दोनों को सम्मानित किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट प्रश्न है, चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि हैं। तो चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि अब्देल फतेह अल सिसी है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, Abdel Fattah al Sisi, और ये मिस्र के प्रधानमंत्री हैं, इन्हें ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के तहत कितनी पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है? तो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के तहत एक लाख पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा एक लाख। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा कुश्ती महासंघ का कामकाज देखने के लिए किसकी अध्यक्षता में ओवरसाइट समिति का गठन किया गया है? तो केंद्र सरकार द्वारा कुश्ती महासंघ का कामकाज देखने के लिए मैरी कॉम की अध्यक्षता में ओवरसाइट समिति का गठन किया गया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा मैरी कॉम। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर भारत का सबसे बड़ा तैरता सोलर प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो उत्तर भारत का सबसे बड़ा तैरता सोलर प्लांट का उद्घाटन चंडीगढ़ में किया गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चंडीगढ़। नेक्स्ट प्रश्न है, गणतंत्र दिवस पर किस एकमात्र भारतीय मूल के व्यक्ति को पद्म विभूषण प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो गणतंत्र दिवस पर श्रीनिवास वर्धन को पद्म विभूषण प्रदान करने की घोषणा की गई। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रीनिवास वर्धन। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत द्वारा किस देश के साथ सौ से अधिक चीते प्राप्त करने का समझौता किया गया है? तो भारत द्वारा दक्षिण अफ्रीका के साथ सौ से अधिक चीते प्राप्त करने का समझौता किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट प्रश्न है, भुगतान की आधुनिक तकनीक T plus one settlement system कहाँ लागू किया गया है? तो भुगतान की आधुनिक तकनीक T plus one settlement system share बाजार में लागू किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा शेयर बाजार। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा देश के सातवें राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय की आधारशिला कहाँ रखी गई है? केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा देश के सातवें राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय की आधारशिला कर्नाटक में रखी गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक। नेक्स्ट प्रश्न है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का पुरुष एकल वर्ग का खिताब नोवाक जोकोविच जीता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा नोवाक जोकोविच। नेक्स्ट प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका में आयोजित अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 की खिताब किस टीम ने जीती है?
तो दक्षिण अफ्रीका में आयोजित अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 की विजेता यह भारत बनी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट प्रश्न है, पंद्रहवें हॉकी विश्व कप 2023 की उप विजेता टीम कौन सी है? तो पंद्रहवें हॉकी विश्व कप 2023 की उप विजेता टीम बेल्जियम है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा बेल्जियम। और विजेता यह जर्मनी है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। और हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन उड़ीसा भुवनेश्वर में हुआ है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, महिला क्रिकेटरों को सम्मानित करने के लिए डेबी हॉकले मेडल लॉन्च करने की घोषणा किस देश ने की है? तो महिला क्रिकेटरों को सम्मानित करने के लिए डेबी हॉकले मेडल लॉन्च करने की घोषणा न्यूजीलैंड ने की है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यूजीलैंड। नेक्स्ट प्रश्न है, आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वर्ष 2023-24 में भारत की आर्थिक विकास दर कितना अनुमानित की गई है? तो आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वर्ष 2023-24 में भारत की आर्थिक विकास दर 6.5% अनुमानित की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा 6.5%। नेक्स्ट प्रश्न है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन द्वारा पहली बार एविएशन गैस का निर्यात किसे किया गया है? तो एविएशन ऑयल कॉरपोरेशन द्वारा पहली बार एविएशन गैस का निर्यात पापुआ न्यू गिनी को किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा पापुआ न्यू गिनी। नेक्स्ट प्रश्न है, मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी द्वारा आंध्र प्रदेश की नई राजधानी किसे बनाने की घोषणा की गई है? तो आंध्र प्रदेश की मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी द्वारा आंध्र प्रदेश की नई राजधानी विशाखापत्तनम को बनाने की घोषणा की गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा विशाखापत्तनम। और वर्तमान में आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है। नेक्स्ट प्रश्न है, जापान में आयोजित पहले वीर गार्जियन युद्धाभ्यास में लड़ाकू विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला फाइटर पायलट कौन है? तो जापान में आयोजित पहले वीर गार्जियन युद्धाभ्यास में लड़ाकू विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला फाइटर पायलट अवनी चतुर्वेदी है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अवनी चतुर्वेदी। नेक्स्ट प्रश्न है, शतरंज का विंबलडन कहलाने वाला टूर्नामेंट टाटा स्टील मास्टर्स 2023 के विजेता कौन है? तो शतरंज का विंबलडन कहलाने वाला टूर्नामेंट टाटा स्टील मास्टर 2023 के विजेता अनीश गिरी है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा अनीश गिरी। नेक्स्ट प्रश्न है, बजट 2023-24 के तहत व्यक्तिगत आयकर व्यवस्था में कितनी आय को कर मुक्त करने की घोषणा की गई है? तो बजट 2023-24 के तहत व्यक्तिगत आयकर व्यवस्था में तीन लाख आय को करमुक्त करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन लाख। नेक्स्ट प्रश्न है, स्कूलों में पढ़ने वाली सभी छात्राओं को स्वतंत्र और आत्मविश्वासी बनाने के लिए आरोहिणी पहल प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा किस राज्य द्वारा की गई है?
तो स्कूलों में पढ़ने वाली सभी छात्राओं को स्वतंत्र और आत्मविश्वासी बनाने के लिए आरोहिणी प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा उत्तर प्रदेश द्वारा की गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत को मोटे अनाजों का वैश्विक केंद्र बनाने के लिए कहाँ उत्कृष्टता केंद्र बनाने की घोषणा की गई है? तो भारत को मोटो अनाजों का वैश्विक केंद्र बनाने के लिए हैदराबाद में उत्कृष्टता केंद्र बनाने की घोषणा की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा हैदराबाद। नेक्स्ट प्रश्न है, यूनेस्को ने किस देश के ओडेसा शहर को खतरे में एक विश्व धरोहर स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया है? तो यूनेस्को ने यूक्रेन देश के ओडेसा शहर को खतरे में एक विश्व धरोहर स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा यूक्रेन। नेक्स्ट प्रश्न है, बजट 2023-24 में प्रारंभ की गई प्रमुख योजनाएं हैं। तो बजट 2023-24 में प्रारंभ की गई प्रमुख योजनाएं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0, प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन और आकांक्षी प्रखंड कार्यक्रम, यह तीनों है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट प्रश्न है, निसाउ यूके द्वारा किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर पुरस्कार 2023 प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो N I S A U UK द्वारा डॉक्टर मनमोहन सिंह को लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर पुरस्कार 2023 प्रदान करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर मनमोहन सिंह। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का नवीनतम हस्ताक्षरकर्ता राष्ट्र कौन सा है? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का नवीनतम हस्ताक्षरकर्ता राष्ट्र यह कांगो गणराज्य है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कांगो गणराज्य। और वही अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन इसका मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत की स्थानीय भाषाओं को डिजिटल दुनिया में बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट एलोरा को किसके द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो भारत की स्थानीय भाषाओं को डिजिटल दुनिया में बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट एलोरा को माइक्रोसॉफ्ट द्वारा प्रारंभ किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा माइक्रोसॉफ्ट। नेक्स्ट प्रश्न है, एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया गया है? तो एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल मंदसौर में आयोजित किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा मंदसौर। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन सद्भावना का आयोजन कहाँ किया गया है? तो भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन सद्भावना का आयोजन लद्दाख में किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा लद्दाख। नेक्स्ट प्रश्न है, नेशनल बीच सॉकर चैंपियनशिप 2023 के पहले संस्करण की विजेता टीम कौन सी है? तो नेशनल बीच सॉकर चैंपियनशिप 2023 के पहले संस्करण की विजेता टीम केरल है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा केरल। नेक्स्ट प्रश्न है, पहली बार मनाए गए सर्वोच्च न्यायालय के स्थापना दिवस के अवसर पर मुख्य अतिथि किसे बनाया गया है? तो पहली बार मनाए गए सर्वोच्च न्यायालय के स्थापना दिवस के अवसर पर मुख्य अतिथि सुंदर सुंदरेश मेनन को बनाया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा सुंदरेश मेनन और ये सिंगापुर के मुख्य न्यायाधीश है, इसे ध्यान में रखिएगा। और बात करें सर्वोच्च न्यायालय की तो इसका स्थापना 26 जनवरी 1950 ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने तरल नैनो यूरिया उर्वरक संयंत्र की आधारशिला कहाँ रखी है? तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने तरल नैनो यूरिया उर्वरक संयंत्र की आधारशिला झारखंड में रखी है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा झारखंड। नेक्स्ट प्रश्न है, लद्दाख का पहला जैव विविधता विरासत स्थल किसे घोषित किया गया है? तो लद्दाख का पहला जैव विविधता विरासत स्थल याया सो झील को घोषित किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा याया सो झील। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय रेलवे द्वारा एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के तहत कौन सी रेल सेवा प्रारंभ करने की घोषणा की गई है? तो भारतीय रेल द्वारा एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के तहत भारत गौरव रेल सेवा प्रारंभ करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत गौरव रेल। नेक्स्ट प्रश्न है, Indian national car racing championship 2023 के फार्मूला 2000 वर्ग में विजेता कौन बना है? तो Indian national car racing championship 2023 में फार्मूला 2000 वर्ग में विजेता बनने वाला यह साई संजय है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा साई संजय। नेक्स्ट प्रश्न है, तीन ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय संगीतकार कौन है? तो तीन ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय रिकी केज है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा रिकी केज। इन्होंने हाल ही में 2023 का ग्रैमी पुरस्कार जीता है और ग्रैमी पुरस्कार का संबंध संगीत क्षेत्र से है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा पहले V F S global joint visa application centre का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा पहले V F X global joint visa application centre का उद्घाटन लखनऊ में किया गया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ। नेक्स्ट प्रश्न है, डोप टेस्ट में फेल होने वाली दीपा कर्माकर का संबंध किससे है? तो डोप टेस्ट में फेल होने वाली दीपा कर्माकर, इनका संबंध जिम्नास्ट से है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा जिम्नास्ट। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा किस वैश्विक संगठन के साथ व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद के अंतर्गत तीन कार्य समूहों का गठन किया गया है? तो भारत सरकार द्वारा यूरोपियन संघ वैश्विक संगठन के साथ व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद के अंतर्गत तीन कार्य समूहों का गठन किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा यूरोपियन संघ। नेक्स्ट प्रश्न है, यूनेस्को द्वारा किसे विश्व की पहली लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा प्रदान किया जाएगा? तो यूनेस्को द्वारा विश्व भारती विश्वविद्यालय को विश्व की पहली लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा प्रदान किया जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा विश्व भारती विश्वविद्यालय और इसका संबंध रविन्द्रनाथ टैगोर से है, इसे ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दक्षिण भारत की पहली औद्योगिक कॉरिडोर परियोजना की आधारशिला कहाँ रखी गई है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दक्षिण भारत की पहली औद्योगिक कॉरिडोर परियोजना की आधारशिला तुमकुरु कर्नाटक में रखा गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, Tumakuru Karnataka. Next प्रश्न है, वित्त मंत्री 2021-22 में भारत में सर्वाधिक विदेशी आवक प्रेषण किस देश से प्राप्त हुआ है? तो वित्त वर्ष 2021-22 में भारत में सर्वाधिक विदेशी आवक प्रेषण यूएसए यानी कि अमेरिका से प्राप्त हुआ है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, खाद्य और कृषि संगठन के कॉर्पोरेट स्टैटिस्टिकल डेटाबेस के अनुसार वैश्विक स्तर पर सर्वाधिक दूध उत्पादक राष्ट्र कौन सा है? तो खाद्य और कृषि संगठन के कॉर्पोरेट स्टैटिस्टिकल डेटाबेस के अनुसार वैश्विक स्तर पर सर्वाधिक दूध उत्पादक राष्ट्र भारत है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट प्रश्न है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित बार्ड चैटबॉट लॉन्च करने की घोषणा किसके द्वारा की गई है? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित बार्ड चैटबॉट लॉन्च करने की घोषणा गूगल द्वारा की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा गूगल। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय यूपीआई भुगतान सेवा प्रारंभ करने की घोषणा किस भुगतान ऐप द्वारा की गई है? तो भारत में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय यूपीआई भुगतान सेवा प्रारंभ करने की घोषणा फोन पे द्वारा की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा फोन पे। नेक्स्ट प्रश्न है, एशिया का सबसे बड़ा बहुसांस्कृतिक काला घोड़ा काला घोड़ा महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? तो काला घोड़ा महोत्सव का आयोजन मुंबई में किया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंबई। नेक्स्ट प्रश्न है, पृथ्वी अवलोकन उपग्रह निसार का विकास किस अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा किया जा रहा है? तो पृथ्वी अवलोकन उपग्रह निसार का विकास यह संयुक्त रूप से नासा और इसरो द्वारा किया जा रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत द्वारा भूकंप प्रभावित तुर्की एवं सीरिया की मदद के लिए कौन सा अभियान चलाया गया? तो भारत द्वारा भूकंप से प्रभावित तुर्की एवं सीरिया की मदद के लिए ऑपरेशन दोस्त अभियान चलाया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑपरेशन दोस्त। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्तरां कहाँ प्रारंभ किया गया है? तो भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्तरां इसका प्रारंभ जम्मू कश्मीर में किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट प्रश्न है, 10 से 14 फरवरी 2023 तक जम्मू कश्मीर में खेलो इंडिया विंटर गेम्स के कौन से संस्करण का आयोजन किया गया है? तो 10 से 14 फरवरी 2023 तक जम्मू कश्मीर में खेलो इंडिया विंटर्स गेम के तीसरा संस्करण का आयोजन किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान के मुख्यमंत्री द्वारा चिरंजीवी बीमा योजना के तहत बीमा सुरक्षा राशि को कितना निर्धारित करने की घोषणा की गई है?
तो राजस्थान के मुख्यमंत्री द्वारा चिरंजीवी बीमा योजना के तहत बीमा सुरक्षा राशि को 25 लाख निर्धारित करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा 25 लाख। नेक्स्ट प्रश्न है, इसरो द्वारा श्रीहरिकोटा में S S L V D two प्रक्षेपण यान से कौन सा उपग्रह सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया है? तो इसरो द्वारा श्रीहरिकोटा में S S L V D two प्रक्षेपण यान से E O S zero seven, Janus first और आज़ादी सैट टू यह सभी सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत को वैश्विक स्तर पर है। तो ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत को वैश्विक स्तर पर दसवां स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा दसवां। नेक्स्ट प्रश्न है, 13 से 17 फरवरी 2023 तक बेंगलुरु में एयरो इंडिया उत्सव के कौन से संस्करण का आयोजन किया गया है? तो 13 से 17 फरवरी 2023 तक बेंगलुरु में एयरो इंडिया उत्सव के चौदहवें संस्करण का आयोजन किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदहवां। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण को भारत में पहली बार कहाँ लिथियम के भंडार मिले हैं? तो भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण को भारत में पहली बार लिथियम के भंडार जम्मू कश्मीर में मिले। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट प्रश्न है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 की पदक तालिका में शीर्ष तीन पर किस राज्यों को स्थान प्राप्त हुआ है? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 की पदक तालिका में शीर्ष तीन पर राज्य महाराष्ट्र, हरियाणा और मध्य प्रदेश है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, उड़ीसा के कटक में दूसरी भारतीय चावल कांग्रेस का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो उड़ीसा के कटक में दूसरी भारतीय चावल कांग्रेस का उद्घाटन द्रौपदी मुर्मू द्वारा किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट प्रश्न है, family ID one family one identity portal को किस राज्य द्वारा लॉन्च किया गया है? तो family ID one family one identity portal को उत्तर प्रदेश राज्य द्वारा लॉन्च किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न है, केन्या लेडीज ओपन गोल्फ खिताब 2023 की विजेता कौन है? तो केन्या लेडीज ओपन गोल्फ खिताब 2023 की विजेता अदिति अशोक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अदिति अशोक। नेक्स्ट प्रश्न है, 15 से 17 फरवरी 2023 तक फिजी में विश्व हिंदी सम्मेलन के कौन से संस्करण का आयोजन किया गया है? तो 15 से 17 फरवरी 2023 तक फिजी में विश्व हिंदी सम्मेलन के बढ़ावा संस्करण का आयोजन किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा बढ़ावा। नेक्स्ट प्रश्न है, दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का दिल्ली दौसा लालसोट खंड राष्ट्र को समर्पित किया गया है। इस दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई कितनी है? तो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई तेरह सौ छियासी किलोमीटर है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा तेरह सौ छियासी किलोमीटर। नेक्स्ट प्रश्न है, रिवर सिटी अलायंस धारा के सदस्यों की वार्षिक बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है?
तो रिवर सिटी अलायंस धारा के सदस्यों की वार्षिक बैठक का आयोजन पुणे में किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा पुणे, महाराष्ट्र। नेक्स्ट प्रश्न है, फीफा क्लब विश्व कप का खिताब पांचवी बार जीतने वाली टीम कौन सी है? तो फीफा क्लब विश्व कप का खिताब पांचवी बार जीतने वाली टीम रियल मैड्रिड है। ऑप्शन डी इसका राइट, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा रियल मैड्रिड। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर जाने वाली सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन है? तो अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर जाने वाली सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री रेयान बरवानी है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा रेयाना बरनावी। नेक्स्ट प्रश्न है, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान के तहत फाइलेरिया रोग को कब तक समाप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान के तहत फाइलेरिया रोग को वर्ष 2027 तक समाप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष 2027। नेक्स्ट प्रश्न है, नकल विरोधी कानून 2023 को किस राज्य द्वारा लागू किया गया है? तो नकल विरोधी कानून 2023 को उत्तराखंड राज्य द्वारा लागू किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के पहले राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो भारत के पहले राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र की स्थापना नई दिल्ली में की जाएगी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा कोयले के अवैध खनन पर अंकुश लगाने हेतु कौन सा मोबाइल ऐप या पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो केंद्र सरकार द्वारा कोयले के अवैध खनन पर अंकुश लगाने हेतु मोबाइल ऐप खनन प्रहरी ऐप लॉन्च किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा खनन प्रहरी। नेक्स्ट प्रश्न है, नेशनल रेस वॉकिंग चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो नेशनल रेस वॉकिंग चैंपियनशिप 2023 का आयोजन झारखंड में किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा झारखंड। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत की पहली frozen lake marathon last run का आयोजन कहाँ किया गया है? भारत की पहली frozen lake marathon last run का आयोजन लद्दाख में किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा लद्दाख। नेक्स्ट प्रश्न है, टॉमटॉम ट्रैफिक इंडेक्स रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में ड्राइव करने के लिए विश्व में दूसरा सबसे धीमा शहर कौन सा है? तो टॉमटॉम ट्रैफिक इंडेक्स रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में ड्राइव करने के लिए विश्व में दूसरा सबसे धीमा शहर यह बेंगलुरु है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा बेंगलुरु, सॉरी यह डबलिन होगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा डबलिन। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रधानमंत्री द्वारा जल संरक्षण के प्रति जागरूकता के लिए जल जन अभियान का शुभारंभ कहाँ किया गया है?
प्रधानमंत्री द्वारा जल संरक्षण के प्रति जागरूकता के लिए जल जन अभियान का शुभारंभ राजस्थान में किया गया। ऑप्शन डी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट प्रश्न है, मासिक धर्म की छुट्टी के लिए कानून पारित करने वाला यूरोप का पहला देश कौन सा है? तो मासिक धर्म की छुट्टी के लिए कानून पारित करने वाला यूरोप का पहला देश स्पेन है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा स्पेन। नेक्स्ट प्रश्न है, एरोस्पेस प्रमुख बोइंग द्वारा भारत के किस शहर में पहला ग्लोबल सपोर्ट सेंटर स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो एरोस्पेस प्रमुख बोइंग द्वारा भारत के गुरुग्राम में पहला ग्लोबल स्पोर्ट्स सेंटर स्थापित करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा गुरुग्राम। <coughs> नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य द्वारा वित्त वर्ष 2023 में शिक्षा के लिए अपने बजट का सबसे अधिक हिस्सा आवंटित किया है? तो असम राज्य द्वारा वित्त वर्ष 2023 में शिक्षा के लिए अपने बजट का सबसे अधिक हिस्सा आवंटित किया गया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा असम। नेक्स्ट प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता किसने की है? तो संयुक्त राष्ट्र सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता रुचिरा कंबोज ने की है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा रुचिरा कंबोज। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र हरियाणा के किस जिले में स्थापित किया जा रहा है? तो उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र हरियाणा के फतेहाबाद में स्थापित किया गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा फतेहाबाद। नेक्स्ट प्रश्न है, चैट जीपीटी संचालित एआई चैटबॉट लेक्सी को पहली बार कहाँ लॉन्च किया गया है? तो चैट जीपीटी संचालित एआई चैटबॉट लेसी को पहली बार भारत में लॉन्च किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट प्रश्न है, निजी कंपनियों द्वारा विकसित भारत के पहले APJ Abdul Kalam satellite launch vehicle mission 2023 को कहां से लॉन्च किया गया है? तो निजी कंपनियों द्वारा विकसित भारत के पहले APJ Abdul Kalam satellite launch vehicle mission 2023 को चेन्नई से लॉन्च किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा चेन्नई। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भारतीय व्यक्ति को यूट्यूब का नया सीईओ नियुक्त किया गया है? तो इनमें से नील मोहन को भारतीय व्यक्ति हैं जिन्हें यूट्यूब का नया सीईओ नियुक्त किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा नील मोहन। नेक्स्ट प्रश्न है, रणजी ट्रॉफी 2023 की उप विजेता टीम कौन सी है? तो रणजी ट्रॉफी 2023 की उप विजेता टीम बंगाल है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा बंगाल। और वहीं विजेता सौराष्ट्र है, इसे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय रेलवे संघ और भारतीय रेलवे सुरक्षा बल द्वारा अठारहवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय रेलवे संघ और भारतीय रेलवे सुरक्षा बल द्वारा अठारहवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस का आयोजन जयपुर में किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा जयपुर। नेक्स्ट प्रश्न है, नीति आयोग का सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो नीति आयोग का सीईओ बी वी आर सुब्रमण्यम को नियुक्त किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा B V R Subrahmanyam. Next प्रश्न है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा महामारी की तैयारियों के लिए doctor Cyrus Poonawalla centre of excellence की स्थापना कहाँ करने की घोषणा की गई है? तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा महामारी की तैयारियों के लिए doctor Cyrus Poonawalla centre of excellence की स्थापना हैदराबाद में करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा हैदराबाद। नेक्स्ट प्रश्न है, National Geographic Pictures of the year 2022 award किसे प्रदान किया गया है? तो National Geography Pictures of the year 2022 award Dance of the Eagles को प्रदान किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा Dance of the Eagles. Next प्रश्न है, भारतीय समूह वेदांता किस अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के सहयोग से देश का पहला सेमीकंडक्टर प्लांट गुजरात में स्थापित करने जा रहा है? तो भारतीय समूह वेदांता फॉक्सकॉन अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के सहयोग से देश का पहला सेमीकंडक्टर प्लांट गुजरात में स्थापित करने जा रहा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा फॉक्सकॉन। नेक्स्ट प्रश्न है, दादा साहेब अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो दादा साहेब अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 में कश्मीर फाइल्स को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कश्मीर फाइल्स। नेक्स्ट प्रश्न है, दुबई में आयोजित Asia mixed team badminton championship 2023 में भारत ने पहली बार कौन सा पदक जीता है? तो दुबई में आयोजित Asia mixed team badminton championship 2023 में भारत में पहली बार कांस्य पदक जीता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कांस्य पदक। नेक्स्ट प्रश्न है, उड़ीसा में लॉन्च भारत का पहला एग्री चैटबॉट कौन सा है? तो उड़ीसा में लॉन्च भारत का पहला एग्री चैटबॉक्स आमा क्रश एआई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा आमा क्रश एआई। नेक्स्ट प्रश्न है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आजीवन उपलब्धि पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आजीवन उपलब्धि पुरस्कार 2023 से टीके रंजन रंगराजन को सम्मानित किया जाएगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा टीके रंगराजन। नेक्स्ट प्रश्न है, विद्युत मंत्री आर के सिंह द्वारा विश्व का पहला बड़ा इलेक्ट्रिकल शो इलेक्ट्रामा 2023 के पंद्रहवें संस्करण का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो विद्युत मंत्री आर के सिंह द्वारा विश्व का पहला सबसे बड़ा इलेक्ट्रिकल शो इलेक्ट्रामा 2023 के पंद्रहवें संस्करण का उद्घाटन ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश में किया गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रेटर नोएडा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के बाईसवें विधि आयोग का कार्यकाल 21 अगस्त 2024 तक बढ़ाया गया है। इस आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो भारत के बाईसवें विधि आयोग का कार्यकाल 31 अगस्त 2024 तक बढ़ाया गया है। इस आयोग के अध्यक्ष ऋतुराज अवस्थी है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऋतुराज अवस्थी। नेक्स्ट प्रश्न है, जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला संयुक्त राज्य अमेरिका का पहला शहर कौन सा है?
तो जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला संयुक्त राज्य अमेरिका का पहला शहर सिएटल है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा सिएटल। नेक्स्ट प्रश्न है, पहली बार क्षेत्रीय भाषा में अपने फैसले को प्रकाशित करने की उपलब्धि किस हाई कोर्ट द्वारा हासिल की गई है? तो पहली बार क्षेत्रीय भाषा में अपने फैसलों को प्रकाशित करने की उपलब्धि केरल हाई कोर्ट द्वारा हासिल की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा केरल। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने डेब्रीगढ़ को नया टाइगर रिजर्व बनाने की सैद्धांतिक मंजूरी प्रदान की है। यह बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो डेबरीगढ़ बाघ रिजर्व यह उड़ीसा राज्य में स्थित है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। नेक्स्ट प्रश्न है, छिहत्तरवें बाफ्टा पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो छिहत्तरवें बाफ्टा पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार All Quiet on the Western Front को प्रदान किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा All Quiet on the Western Front. Next प्रश्न है, संगम युग से संबंधित कलाकृतियों के प्रदर्शन के लिए किलादी साइट संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई है? तो संगम युग से संबंधित कलाकृतियों के प्रदर्शन के लिए किलादी साइट संग्रहालय की स्थापना तमिलनाडु में की गई। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। नेक्स्ट प्रश्न है, संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप के तहत कितनी पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है? तो संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप के तहत तीन लाख पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन लाख। नेक्स्ट प्रश्न है, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री द्वारा किसके नाम पर मुंबई के चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नामकरण किया गया है? तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री द्वारा चिंतामन द्वारकानाथ देशमुख के नाम पर मुंबई के चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नामकरण किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा चिंतामन द्वारकानाथ देशमुख। नेक्स्ट प्रश्न है, किस देश में आयोजित डेजर्ट फ्लैग एट एक्सरसाइज में भारतीय वायुसेना द्वारा भागीदारी की जा रही है? तो जापान में आयोजित डेजर्ट फ्लैग एट एक्सरसाइज में भारतीय वायुसेना द्वारा भागीदारी की जा रही है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा जापान। नेक्स्ट प्रश्न है, एफ ए टी एफ ने किस देश की सदस्यता को रद्द करने की घोषणा की है? तो एफ ए टी एफ ने फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने रूस की सदस्यता को रद्द करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा रूस। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में मैनहोल की सफाई के लिए बैंडिकूट रोबोट लॉन्च करने वाला राज्य कौन सा है? तो भारत में मैनहोल की सफाई करने के लिए बैंडिकूट रोबोट लॉन्च करने वाला राज्य केरल है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा केरल। नेक्स्ट प्रश्न है, एस एस राजामौली की फिल्म आर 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 ने कौन सा पुरस्कार जीता है? तो एस एस राजामौली की फिल्म आर आर ने सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म जीता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, जेम्स वेब टेलीस्कोप ने छह विशाल आकाशगंगाओं की खोज की है। इस टेलीस्कोप को लॉन्च कब किया गया था?
तो जेम्स वेब टेलीस्कोप ने छह विशाल आकाशगंगाओं की खोज की है। इस टेलीस्कोप को 2021 में लॉन्च किया गया था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा 2021। नेक्स्ट प्रश्न है, यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स की अंतर्राष्ट्रीय आईपी सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स की अंतर्राष्ट्रीय आईपी सूचकांक 2023 में भारत को बयालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा बयालीसवां। नेक्स्ट प्रश्न है, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 की उप विजेता टीम कौन सी है? तो आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 की उप विजेता टीम दक्षिण अफ्रीका है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट प्रश्न है, झोंगसिंग 26 संचार उपग्रह को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो झोंगसिंग सिंह 26 संचार उपग्रह को चीन द्वारा लॉन्च किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा चीन। नेक्स्ट प्रश्न है, कांग्रेस द्वारा पच्चीसवें पचासीवें महाअधिवेशन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो कांग्रेस द्वारा पच्चीसवें महाअधिवेशन का आयोजन रायपुर में किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा रायपुर। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी 2022 के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी 2022 के पुरस्कार से लियोनेल मेसी को सम्मानित किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा लियोनेल मेसी। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर पूर्व के पहले संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का शिलान्यास कहाँ किया गया है? तो उत्तर पूर्व के पहले संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का शिलान्यास असम में किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा असम। नेक्स्ट प्रश्न है, आईपीएल और डब्ल्यूपीएल का शीर्षक प्रायोजक कौन है? तो आईपीएल और डब्ल्यूपीएल का शीर्षक प्रायोजक टाटा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा टाटा। नेक्स्ट प्रश्न है, तेरहवीं राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2023 के फाइनल में किसे सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो तेरहवीं राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2023 के फाइनल में सोनल मिंज को सर्वश्रेष्ठ गो, गोलकीपर के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा सोनल मिंज। नेक्स्ट प्रश्न है, वैश्विक पहल M I I R A का संबंध किस फसल से है? तो वैश्विक पहल एम आई I R का संबंध बाजरा से है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा बाजरा। नेक्स्ट प्रश्न है, बिम्स्टेक एनर्जी सेंटर के गवर्निंग बोर्ड की पहली बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? तो बिम्स्टेक एनर्जी सेंटर के गवर्निंग बोर्ड की पहली बैठक का आयोजन बेंगलुरु में किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा बेंगलुरु। नेक्स्ट प्रश्न है, 2 से 4 मार्च 2023 तक नई दिल्ली में आठवां रायसीना डायलॉग किस थीम के साथ आयोजित किया गया है? तो 2 से 4 मार्च 2023 तक नई दिल्ली में आठवां रायसीना डायलॉग का थीम था Provocation, uncertainty, turbulence, lighthouse in the tempest. Option C इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, यूरोपियन संघ ने किस देश के साथ मिलकर विंडसर फ्रेमवर्क का निर्माण किया है? तो यूरोपीय संघ ने यूनाइटेड किंगडम के साथ मिलकर विंडसर फ्रेमवर्क का निर्माण किया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन। नेक्स्ट प्रश्न है, एक्सचेंज नाउ की इंटरनेशनल शटडाउन 2022 की वैश्विक सूची में शीर्ष स्थान किसे प्रदान किया गया है? तो एक्सेस नाउ की इंटरनेशनल शटडाउन 2022 की वैश्विक सूची में शीर्ष स्थान भारत को प्रदान किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा भारत। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार के किस जिले में मोटे अनाजों के प्रति जागरूकता के लिए श्री अन्न महोत्सव आयोजित किया गया है? तो बिहार के भोजपुर जिले में मोटे अनाजों के प्रति जागरूकता के लिए श्री अन्न महोत्सव आयोजित किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा भोजपुर। नेक्स्ट प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय द्वारा हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट के आधार पर अदानी ग्रुप की कंपनियों की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया है? तो उच्चतम न्यायालय द्वारा हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट के आधार पर अदानी ग्रुप की कंपनियों की जांच के लिए अभय मनोहर सप्रे की अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा अभय मनोहर सप्रे। नेक्स्ट प्रश्न है, Indian National Centre for Biological Sciences द्वारा किस रोग के उपचार हेतु पहली एवं एकमात्र डीएनए वैक्सीन विकसित की गई है? तो Indian National Centre for Biological Sciences द्वारा डेंगू रोग के उपचार हेतु पहली एवं एकमात्र डीएनए वैक्सीन विकसित की गई। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा डेंगू। नेक्स्ट प्रश्न है, आईएफएससीए ने स्वीकृति प्राप्त करने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय डीकिन विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो आईएफएससीए से स्वीकृति प्राप्त करने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय डीकिन विश्वविद्यालय, इसका स्थापना गांधीनगर गुजरात में किया जाएगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा गांधीनगर। नेक्स्ट प्रश्न है, पारंपरिक चिकित्सा पर एससीओ के पहले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन और एक्सपो का आयोजन कहाँ किया गया है? तो पारंपरिक चिकित्सा पर एससीओ के पहले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन और एक्सपो का आयोजन गुवाहाटी असम में किया गया है। इसका राइट आंसर होगा option C Guwahati Assam. Next प्रश्न है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा भोपाल में अंतर्राष्ट्रीय धम्म सम्मेलन के कौन से संस्करण का उद्घाटन किया गया है? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा भोपाल में अंतर्राष्ट्रीय धम्म सम्मेलन के सातवें संस्करण का उद्घाटन किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा सातवां। नेक्स्ट प्रश्न है, 6 मार्च 2023 को पहला भारतीय नौसेना कमांडर सम्मेलन का आयोजन किस स्वदेशी पोत पर किया गया है?
तो 6 मार्च 2023 को पहला भारतीय नौसेना कमांडर सम्मेलन का आयोजन आईएनएस विक्रांत स्वदेशी पोत पर किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा आईएनएस विक्रांत। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व का पहला 200 मीटर लंबा बांस क्रैश बैरियर बाहुबली कहाँ स्थापित किया गया है? तो विश्व का पहला 200 मीटर लंबा बांस क्रैश बैरियर बाहुबली इसका स्थापना विदर्भ में किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा विदर्भ, महाराष्ट्र। नेक्स्ट प्रश्न है, जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप 2023 का खिताब भारत ने जीता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा भारत। नेक्स्ट प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने किस राज्य में शहरी शीतलन पहल को लागू करने के लिए समझौता किया है? तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने तमिलनाडु राज्य में शहरी शीतलन पहल को लागू करने के लिए समझौता किया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रत्येक नागरिक को डिजिटल भुगतान का उप, उपयोगकर्ता बनाने के लिए हर पेमेंट डिजिटल मिशन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो हर पेमेंट डिजिटल मिशन इसका शुरुआत आरबीआई द्वारा किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा आरबीआई। नेक्स्ट प्रश्न है, पांचवी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री पद पर किसे चुना गया है? तो पांचवी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री पद पर नेफियो रियो को चुना गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा नेफियो रियो। नेक्स्ट प्रश्न है, क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर का स्टैचू कहाँ लगाने की घोषणा की गई है? तो क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर का स्टैचू लगाने की घोषणा वानखड़े स्टेडियम मुंबई में की गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा वानखड़े स्टेडियम। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ष 2022 के लिए BBC Indian sports women of the year पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो वर्ष 2022 के लिए BBC Indian sports women of the year पुरस्कार मीराबाई चानू को सम्मानित किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा मीराबाई चानू। नेक्स्ट प्रश्न है, अट्ठाईसवें लेखा महानियंत्रक पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो अट्ठाईसवें लेखा महानियंत्रक पद पर एस एस को नियुक्त किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा एस एस दुबे। नेक्स्ट प्रश्न है, बड़ी बिल्लियों के लिए इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का गठन किस देश द्वारा की गई है? तो बड़ी बिल्लियों के लिए इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का गठन किस या भारत द्वारा की गई है। इस अलायंस की गठन भारत द्वारा की गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, न्यूयॉर्क के मैनहट्टन फेडरल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में नियुक्त होने वाले पहले भारतीय अमेरिकी न्यायाधीश कौन हैं? तो न्यूयॉर्क के मैनहट्टन फेडरल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में नियुक्त होने वाले पहले भारतीय अमेरिकी न्यायाधीश अरुण सुब्रमण्यम है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अरुण सुब्रमण्यम। नेक्स्ट प्रश्न है, आईएएफ में कमांड कॉम्बैट यूनिट की पहली महिला अफसर पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो आईएएफ कमांड कॉम्बैट यूनिट की पहली महिला अफसर पद पर सलीजा धामी को नियुक्त किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा सलीजा धामी। नेक्स्ट प्रश्न है, डॉक्टर मानिक साहा किस राज्य के मुख्यमंत्री बने? तो डॉक्टर मानिक साहा ये त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा त्रिपुरा। नेक्स्ट प्रश्न है, 6 मार्च 2023 को पांचवें आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो 6 मार्च 2023 को पांचवें आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कुआलालंपुर में किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कुआलालंपुर, यह मलेशिया की राजधानी है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 से डेविड चिपरफील्ड को सम्मानित किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा डेविड चिपरफील्ड। नेक्स्ट प्रश्न है, इसरो द्वारा किस उपग्रह का पृथ्वी पर पुनः प्रवेश करवाया गया है? तो इसरो द्वारा मेगाट्रॉपिक्स फर्स्ट को पृथ्वी पर पुनः प्रवेश करवाया गया। ऑप्शन ए सी इसका राइट आंसर होगा मेगाट्रॉपिक्स फर्स्ट। नेक्स्ट प्रश्न है, 25 वर्ष में पहली बार महिलाओं को सैन्य सेवा में शामिल करने की घोषणा किस देश ने की है? तो 25 वर्ष में पहली बार महिलाओं को सैन्य सेवा में शामिल करने की घोषणा कोलंबिया ने की है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा कोलंबिया। नेक्स्ट प्रश्न है, चीन के राष्ट्रपति पद पर तीसरी बार किसे चुना गया है? तो चीन के राष्ट्रपति पद पर तीसरी बार शी जिनपिंग को चुना गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा शी जिनपिंग। नेक्स्ट प्रश्न है, इंडोनेशिया अपनी राजधानी जकार्ता से कहाँ स्थानांतरित कर रहा है? तो इंडोनेशिया अपनी राजधानी जकार्ता से बोर्नियो द्वीप पर स्थानांतरित कर रहा है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा बोर्नियो द्वीप। नेक्स्ट प्रश्न है, सतीश कौशिक जिनका हाल ही में निधन हुआ है, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो सतीश कौशिक जिनका हाल ही में निधन हुआ है, इनका संबंध ये अभिनेता और निदेशक थे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन ने आठवें राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार के तहत लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे प्रदान किया है? तो केंद्रीय राज्य मंत्री एल मुरुगन ने आठवें राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार के, के तहत life time achievement award Shipra Das को प्रदान किया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा शिप्रा दास। नेक्स्ट प्रश्न है, माउंट मेरापी जिसमें हाल ही में विस्फोट हुआ है, यह कहाँ स्थित है? तो माउंट मेरापी ज्वालामुखी यह इंडोनेशिया में स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा इंडोनेशिया। नेक्स्ट प्रश्न है, लद्दाख में सेना की बटालियन की कमान संभालने वाली पहली महिला अफसर कौन बनी है? तो लद्दाख में सेना की बटालियन की कमान संभालने वाली पहली महिला अफसर गीता राणा बनी है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा गीता राणा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर इसका स्थापना उत्तराखंड में किया जा रहा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा उत्तराखंड। नेक्स्ट प्रश्न है, वित्तीय संस्थागत विफलता के कारण बंद होने वाला अमेरिकी बैंक कौन सा है? तो वित्तीय संस्थागत विफलता के कारण बंद होने वाला अमेरिकी बैंक सिलिकॉन वैली बैंक है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा सिलिकॉन वैली। नेक्स्ट प्रश्न है, नाइट फ्रैंक की वेल्थ रिपोर्ट 2023 में सर्वाधिक महंगा शहर कौन सा है?
तो नाइट फ्रैंक की वेल्थ रिपोर्ट 2023 में सर्वाधिक महंगा शहर मोनाको है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा मोनाको। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो विश्व का सबसे लंबा railway platform Siddharudha Swami railway platform है और यह कर्नाटक के हुबली में है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वश्रेष्ठ मूल गीत श्रेणी का ऑस्कर पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? तो सर्वश्रेष्ठ मूल गीत श्रेणी का ऑस्कर पुरस्कार 2023 या नाटू नाटू सॉन्ग को प्रदान किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा नाटू नाटू। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क मध्य प्रदेश में स्थापित किया जाएगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल 2024 का आयोजन उत्तराखंड में किया जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, चक्रवात फ्रेडी से कौन सा देश प्रभावित हुआ है? तो चक्रवात फ्रेडी से प्रभावित होने वाला देश मलावी है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा मलावी। नेक्स्ट प्रश्न है, चीन का मुकाबला करने के लिए परमाणु पनडुब्बी साझेदारी ऑकस योजना किसके द्वारा प्रारंभ की गई है? तो चीन का मुकाबला करने के लिए परमाणु पनडुब्बी साझेदारी ऑकस योजना, इसकी शुरुआत अमेरिका, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया द्वारा किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट प्रश्न है, सबसे कम विकसित देशों पर पांचवें संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? विकसित देशों पर पांचवें संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का आयोजन दोहा में किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोहा। नेक्स्ट प्रश्न है, नितिन गडकरी ने पहली बार मेथनॉल से चलने वाली बसों को कहाँ प्रारंभ किया है? तो नितिन गडकरी ने मेथनॉल से चलने वाली बसों को बेंगलुरु में प्रारंभ किया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा बेंगलुरु। नेक्स्ट प्रश्न है, चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप 2023 का आयोजन असम में किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा असम। नेक्स्ट प्रश्न है, सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2018-22 के दौरान भारत को सर्वाधिक हथियार निर्यात करने वाला कौन सा है? तो सिपरी के रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2018 से 22 के दौरान भारत को सर्वाधिक हथियार निर्यात निर्यात करने वाला देश रूस, फ्रांस और अमेरिका है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। रूस यह प्रथम स्थान पर है, फ्रांस दूसरे स्थान पर और अमेरिका तीसरे स्थान पर। नेक्स्ट प्रश्न है, सीओ टू को समुद्र के नीचे स्टोर करने के लिए ग्रीन सैंड परियोजना प्रारंभ करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो सीओ टू को समुद्र के नीचे स्टोर करने के लिए ग्रीन सैंड परियोजना प्रारंभ करने वाला पहला देश डेनमार्क है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा डेनमार्क। नेक्स्ट प्रश्न है, वन वेब के 40 इंटरनेट उपग्रहों को किस रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया है? तो वन वेब के 40 इंटरनेट उपग्रहों को फाल्कन 9 रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा फाल्कन 9। और फाल्कन 9 रॉकेट या स्पेस एक्स कंपनी का रॉकेट है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है?
तो महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का brand ambassador MC Mary Kom और फरहान अख्तर इन दोनों को बनाया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय तटरक्षक क्षेत्र ने हिंद महासागर क्षेत्र की चुनौतियों पर चर्चा के लिए चौथे कोलंबो सुरक्षा कॉन्क्लेव कहाँ आयोजन किया है? तो भारतीय तटरक्षक क्षेत्र ने हिंद महासागर क्षेत्र की चुनौतियों पर चर्चा के लिए चौथे कोलंबो सुरक्षा कॉन्क्लेव का आयोजन कोलकाता में किया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कोलकाता। नेक्स्ट प्रश्न है, 18 देशों के बैंकों को रुपयों में व्यापार करने की मंजूरी किसने दी है? तो 18 देशों को बैंकों को रुपयों में व्यापार करने की मंजूरी आरबीआई ने दी है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा आरबीआई। नेक्स्ट प्रश्न है, सरस्वती सम्मान 2022 के लिए किसे चुना गया है? तो सरस्वती सम्मान 2022 के लिए शिव शंकरी को चुना गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा शिव शंकरी। नेक्स्ट प्रश्न है, एआई भाषा मॉडल की नई पीढ़ी जीपीटी फोर की घोषणा किसने की है? तो एआई भाषा मॉडल की नई पीढ़ी जीपीटी फोर की घोषणा ओपन एआई ने की है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा ओपन एआई। नेक्स्ट प्रश्न है, डीजल परिवहन के लिए एक सौ इकतीस दशमलव पाँच किलोमीटर लंबी मैत्री पाइपलाइन किन देशों के बीच शुरू हुई है? तो डीजल परिवहन के लिए एक सौ इकतीस दशमलव पाँच किलोमीटर लंबी मैत्री पाइपलाइन की शुरुआत भारत और बांग्लादेश के बीच हुई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत और बांग्लादेश। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा सेमीकंडक्टर चिप निर्माण केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो विश्व का सबसे बड़ा सेमीकंडक्टर चिप निर्माण केंद्र इसका स्थापना दक्षिण कोरिया में किया जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण कोरिया। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड द्वारा गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो governor of the year award 2023 यह पुरस्कार शक्तिकांत दास को दिया गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा शक्तिकांत दास। और शक्तिकांत दास आरबीआई के गवर्नर है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, 880 मीटर लंबी बाईपास सुरंग टी फाइव को यातायात के लिए कहाँ खोला गया है? तो 880 मीटर लंबी बाईपास सुरंग टी फाइव को यातायात के लिए जम्मू कश्मीर में खोला गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट प्रश्न है, 19 जिलों के गठन की घोषणा किस राज्य द्वारा की गई है? तो 19 जिलों के गठन की घोषणा राजस्थान द्वारा की गई। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट प्रश्न है, अक्टूबर 2022 में प्रधानमंत्री द्वारा प्रारंभ मिशन लाइफ कार्यक्रम का आयोजन किस देश में किया गया है? तो अक्टूबर 2022 में प्रधानमंत्री द्वारा प्रारंभ मिशन लाइफ कार्यक्रम का आयोजन बांग्लादेश में किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। नेक्स्ट प्रश्न है, हैदराबाद स्थित सव्या रोबोटिक्स डेवलप्स ने किस नाम से भारत में पहला स्वदेशी चौपाया रोबोट विकसित किया है? तो हैदराबाद स्थित सव्या रोबोटिक्स डेवलप्स ने एक्सोस्केलेटन नाम से पहला स्वदेशी चौपाया रोबोट विकसित किया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा एक्सोस्केलेटन। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रधानमंत्री द्वारा कितने राज्यों में PM Mitra mega textile park स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो प्रधानमंत्री द्वारा सात राज्यों में PM Mitra mega textile park स्थापित करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सात। नेक्स्ट प्रश्न है, ईरानी कप 2022-23 की विजेता टीम कौन सी है? तो ईरानी कप 2022-23 की विजेता टीम रेस्ट ऑफ इंडिया है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा रेस्ट ऑफ इंडिया। नेक्स्ट प्रश्न है, इसरो ने I N S two B के ग्राउंड स्टेशन का उद्घाटन कहाँ किया है? तो इसरो ने I N S two B के ग्राउंड स्टेशन का उद्घाटन भूटान में किया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा भूटान। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के partnership for healthy cities award 2023 से किस भारतीय शहर को सम्मानित किया गया है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने partnership for healthy cities award 2023 से बेंगलुरु को सम्मानित किया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बेंगलुरु। नेक्स्ट प्रश्न है, चैट जीपीटी के प्रतिद्वंदी फाल्कन एल एल एम को कहाँ लॉन्च किया गया है? तो चैट जीपीटी के प्रतिद्वंदी फाल्कन एल एल एम को संयुक्त अरब अमीरात में लॉन्च किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात या यूएई। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत यूएई निवेश शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो भारत और यूएई निवेश शिखर सम्मेलन का आयोजन जम्मू कश्मीर में किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट प्रश्न है, सौराष्ट्र तमिल संगम का आयोजन कहाँ किया गया है? तो सौराष्ट्र तमिल संगम का आयोजन गुजरात में किया गया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा गुजरात। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रोजेक्ट लायन के तहत गुजरात सरकार ने गिर के बाद किस स्थल को एशियाई शेरों के दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया है? तो प्रोजेक्ट लायन के तहत गुजरात सरकार ने गिर के बाद बरदा को एशियाई शेरों के दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बरदा। नेक्स्ट प्रश्न है, हॉकी इंडिया ने पुरुष वर्ग का प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार किसे प्रदान किया है? तो हॉकी इंडिया ने पुरुष वर्ग का प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार हार्दिक सिंह को प्रदान किया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा हार्दिक सिंह। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत को किस पायदान पर रखा गया है? तो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत को एक सौ छब्बीसवें स्थान पर रखा गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ छब्बीसवें। और विश्व शांति सूचकांक में भारत को एक सौ छब्बीसवें स्थान पर ही रखा गया है, यानी कि खुशहाली रिपोर्ट और शांति सूचकांक में भारत का स्थान एक सौ छब्बीसवां है। नेक्स्ट प्रश्न है, विशिष्ट सेवा के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में किस भारतीय उद्योगपति को नियुक्त किया गया है? तो विशिष्ट सेवा के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में रतन टाटा को नियुक्त किया गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा रतन टाटा। नेक्स्ट प्रश्न है, संगीत अकादमी द्वारा संगीत कला निधि पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित करने की घोषणा की गई है?
तो संगीत अकादमी द्वारा संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 से बॉम्बे जयश्री को सम्मानित करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बॉम्बे जयश्री। नेक्स्ट प्रश्न है, एशिया के सबसे बड़े चार मीटर अंतर्राष्ट्रीय लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो एशिया के सबसे बड़े चार मीटर अंतर्राष्ट्रीय लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का उद्घाटन उत्तराखंड में किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का पहला आग प्रतिरोधी स्टील बनाने के लिए बी I S licence किसे प्रदान किया गया है? तो भारत का पहला आग प्रतिरोधी स्टील बनाने के लिए B I S licence Jindal steel को प्रदान किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा जिंदल स्टील। नेक्स्ट प्रश्न है, वकीलों की सुरक्षा के लिए अधिवक्ता संरक्षण कानून लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो वकीलों की सुरक्षा के लिए अधिवक्ता संरक्षण कानून लाने वाला भारत का पहला राज्य राजस्थान है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट प्रश्न है, सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा जारी चौबीसवें भारत में महिला और पुरुष 2022 के अंक में वर्ष 2018 से 20 में जन्म के समय कितना लिंगानुपात दर्ज किया गया है? तो 2018 से 20 में जन्म के समय लिंगानुपात 907 दर्ज किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 907। नेक्स्ट प्रश्न है, 2023 M three M Hurun global rich list में विश्व का सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो 2023 का विश्व में सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा एलन मस्क। नेक्स्ट प्रश्न है, ग्रीन पोर्ट और शिपिंग में भारत के पहले राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? तो ग्रीन पोर्ट और शिपिंग में भारत के पहले राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना गुरुग्राम हरियाणा में की गई है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Gurugram Haryana. Next प्रश्न है, हॉकी दिग्गज रानी रामपाल के नाम पर रानीज गर्ल्स हॉकी टर्फ किस स्टेडियम का नामकरण किया गया है? तो हॉकी दिग्गज रानी रामपाल के नाम पर रानीज गर्ल्स हॉकी टर्फ यह रायबरेली स्टेडियम में किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा रायबरेली स्टेडियम। नेक्स्ट प्रश्न है, एशियाई बिलियर्ड्स 2023 का खिताब किसने जीता है? तो एशियाई बिलियर्ड्स 2023 का खिताब पंकज आडवाणी ने जीता। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा पंकज आडवाणी। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए सदस्य के रूप में किसे शामिल किया गया है? तो ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए सदस्य के रूप में मिस्र या इसी को इजिप्ट कहा जाता है, इसे शामिल किया गया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा मिस्र या इजिप्ट। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का दक्षिण एशिया में नए क्षेत्रीय कार्यालय और नवाचार केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का दक्षिण एशिया में नए क्षेत्रीय कार्यालय और नवाचार केंद्र का उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। नेक्स्ट प्रश्न है और आज का लास्ट प्रश्न है, आरबीआई द्वारा डेटा सेंटर और साइबर सुरक्षा प्रशिक्षण संस्थान का शिलान्यास कहाँ किया गया है?
तो आरबीआई द्वारा डेटा सेंटर और साइबर सुरक्षा प्रशिक्षण संस्थान का शिलान्यास भुवनेश्वर उड़ीसा में किया गया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा भुवनेश्वर उड़ीसा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग टोटल 250 प्रश्न कवर कर लिए। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।